जय हिंद, नमस्कार सभी को। Welcome है आपका Taruna Defence Academy के यूट्यूब चैनल में। आज जो है क्लास रहेगी, इसके अंदर हम बहुत ही महत्वपूर्ण Topic करने वाले हैं। इससे एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते आए हैं और आगे भी बनेंगे। तो Topic का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं। Topic है हमारा आज का bhartiya rajyo ki rajdhani, भाषाएं, जनसंख्या व क्षेत्रफल। तो इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो है राजधानी और भाषाएं। यहाँ से बहुत ज़रूरी क्वेश्चन बनते हैं। क्षेत्रफल या जनसंख्या में ज़्यादातर यही पूछा जाता है कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो आपको बता देना है यूपी यानी उत्तर प्रदेश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य पूछे तो राजस्थान है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य। अब राजधानी और भाषाएं यहाँ पे आपको अच्छे से याद करनी है। ज़िले कितने चल रहे हैं वर्तमान में वो भी देखेंगे। अगर आप कुछ साल बाद में देखते हैं तो हो सकता है कुछ और नए ज़िले बन के भी आ जाएं किसी राज्य में, तो वो आप समय के साथ साथ आपको करंट जीके से अपडेट रहना ज़रूरी है। बट अभी वर्तमान में क्या चल रहा है वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। एक बार क्लास को जल्दी से सभी साथी शेयर कर देंगे। देखिए, सबसे पहले राज्य राजस्थान की बात करेंगे। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। इसकी राजधानी की बात करें तो राजधानी जयपुर है। जयपुर पे क्वेश्चन आता है, जयपुर को पिंक सिटी या गुलाबी नगरी के नाम से जानते हैं। गुलाबी नगरी या पिंक सिटी कौन सा शहर कहलाता है? जयपुर कहलाता है। यहाँ काफ़ी टूरिस्ट जो है घूमने आते हैं बाहर के देशों के। अब ज़िले की बात करें तो 33 ज़िले हैं यहाँ पे। भाषा यहाँ पे हिंदी और राजस्थानी बोली जाती है। जनसंख्या और क्षेत्रफल आप साथ में देखते रहें। महाराष्ट्र आएगा नेक्स्ट आपका। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। मुंबई सबसे बड़ा शहर है, मुंबई सबसे बड़ा शहर है। और यहाँ पे ज़िले हैं 36। भाषाएं जो है यहाँ पे मराठी आएगी भाषा में। उत्तर प्रदेश जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। राजधानी उत्तर प्रदेश की लखनऊ है। ज़िले यहाँ पे 75 है और भाषा यहाँ पे हिंदी और उर्दू बोली जाती है। ज़्यादातर जो है हिंदी ही बोली जाती है। मध्य प्रदेश एमपी आता है यहाँ पे। राजधानी आपको पता ही है भोपाल। ज़िले हैं यहाँ पे 55। भाषा यहाँ पे भी अधिकतर हिंदी ही बोली जाती है। नेक्स्ट आपका आ गया बिहार। बिहार की राजधानी बताएं जल्दी से। बिहार की राजधानी है पटना। ज़िले की बात करें तो ज़िले हैं यहाँ पे 38। भाषा है यहाँ पे हिंदी। झारखंड, झारखंड की राजधानी है रांची, जहाँ से हमारे महेंद्र सिंह धोनी आते हैं। और ज़िले हैं यहाँ पे 24। भाषा है यहाँ पे भी हिंदी।
गुजरात, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, जिले होंगे यहाँ पे थर्टी थ्री, भाषा यहाँ पे अधिकतर गुजराती बोली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख रहे हैं हरियाणा। हरियाणा की राजधानी बताएंगे जल्दी से। तो हरियाणा की राजधानी भी चंडीगढ़ है और पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है। हरियाणा में ज़िले हैं बाईस, भाषा यहाँ पे हिंदी और हरियाणवी बोली जाती है। पंजाब की बात करें तो पंजाब की राजधानी भी क्या बताई, चंडीगढ़। ज़िले हैं यहाँ पे तेईस, भाषा यहाँ पे पंजाबी बोली जाती है। नेक्स्ट है आपका क्या, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी अभी क्या है, हैदराबाद, और ज़िले हैं यहाँ पे तेरह और भाषा यहाँ पे तेलुगु बोली जाती है। तेलंगाना आता है नेक्स्ट आपका। तेलंगाना की राजधानी भी हैदराबाद, ज़िले हैं यहाँ पे थर्टी थ्री, भाषा यहाँ पे तेलुगु बोली जाती है, ठीक है। अभी वर्तमान में यही इनकी राजधानी है, आगे जब चेंज होती है तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश, राजधानी ईटानगर है, ये कई बार एग्जाम में आ चुकी है, और ज़िले हैं यहाँ पे पच्चीस, भाषा यहाँ पे मोलिया, भीजी और मीनी बोली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे असम। असम की राजधानी है दिसपुर, ज़िले हैं यहाँ पे चौंतीस, भाषा यहाँ पे असमी बोली जाती है। नेक्स्ट आता है आपका गोवा, टूरिस्ट प्लेस है ये भी। ज़िले यहाँ पे दो हैं और राजधानी यहाँ पे पणजी है, भाषा यहाँ पे कोंकणी और मराठी बोली जाती है। गोवा राजधानी पणजी, ज़िले यहाँ पे दो ही है, बहुत छोटा राज्य है, और भाषा कोंकणी और मराठी। नेक्स्ट आपका हिमाचल प्रदेश, राजधानी शिमला है, ये क्वेश्चन पिछली बार आर्मी में आया था, आपको पता होगा। ज़िले हैं बारह और भाषा यहाँ पे हिंदी बोली जाती है, राजधानी शिमला हो गई, याद रख लेंगे। कर्नाटक, राजधानी बेंगलोर, जिसको बेंगलुरु नाम से जानते हैं, ज़िले इकतीस हैं, भाषा यहाँ पे कन्नड़ बोली जाती है। नेक्स्ट केरल, राजधानी तिरुवनंतपुरम, ज़िले यहाँ पे फोर्टीन, भाषा मलयालम, ये अच्छे से याद कर लेना, भाषा मलयालम है केरल की, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। छत्तीसगढ़ का आया हुआ है क्वेश्चन, आपको पता है, रायपुर राजधानी, ज़िले बत्तीस, भाषा हिंदी है। नेक्स्ट यहाँ पे आता है आपका मणिपुर। मणिपुर की भाषा तो मणिपुरी, आपको याद रखने में दिक्कत नहीं होगी। राजधानी है इम्फाल, ज़िले हैं सोलह, ठीक है। नेक्स्ट है मेघालय, राजधानी शिलोंग, ये दोनों क्वेश्चन आ चुके हैं, ये क्वेश्चन भी आ चुका है आर्मी में। ज़िले हैं ग्यारह और भाषा यहाँ पे खासी और गारो बोली जाती है। खासी गारो जनजाति भी है, वो आपको जनजाति वाले Topic में मैं करवा चुकी हूँ। मिज़ोरम, राजधानी आइजोल, ज़िले ग्यारह, भाषा मिज़ो और अंग्रेजी। नागालैंड, नागालैंड राजधानी कोहिमा, ज़िले पंद्रह, भाषा यहाँ पे अंग्रेजी बोली जाती है, ध्यान रखना ये क्वेश्चन। उड़ीसा, उड़ीसा में राजधानी भुवनेश्वर, जिले हैं तीस, भाषा उड़ीसा में उड़िया बोली जाती है। देखो ये राज्य भाषा है नागालैंड की अंग्रेजी, ये क्वेश्चन आ चुका है एसएससी के अंदर, तो ध्यान रखेंगे। सिक्किम, सिक्किम की राजधानी गैंगटोक, छः यहाँ पे ज़िले हैं, भाषा यहाँ पे सिक्किमी और नेपाली बोली जाती है। पहले ये दूसरा देश हुआ करता था जो कि अब वर्तमान में भारत में है। नेक्स्ट है यहाँ पे तमिलनाडु, तमिलनाडु में राजधानी चेन्नई, ज़िले हैं अड़तीस और भाषा यहाँ पे तमिल बोली जाती है, तमिल से तमिलनाडु याद रख लेंगे। त्रिपुरा, राजधानी अगरतला, आठ यहाँ पे ज़िले हैं, भाषा यहाँ पे त्रिपुरी बोली जाती है। बहुत जल्दी जल्दी नहीं करना है, आराम से याद हो आपको उतना टाइम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अभी टाइम है आपके एग्ज़ाम में। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल राजधानी कलकत्ता, ज़िले यहाँ पे तेईस, भाषा बंगला बोली जाती है या बंगाली जिसको हम बोलते हैं। उत्तराखंड, राजधानी देहरादून, सत्रह यहाँ पे ज़िले हैं, भाषा यहाँ पे हिंदी और उर्दू बोली जाती है। तो ये आपके राज्य राजधानी, उनके ज़िले और उनकी भाषाएं, ये Topic हमारा यहाँ पे आज पाँच सात मिनट में कंप्लीट हो जाता है। लगभग जो है एक या दो क्वेश्चन इससे बनता है और रेगुलर हम क्लास करेंगे। I hope आप सभी को क्लास पसंद आई हो। देखो Topic wise करना भी ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन Topic से ही बनता है, तो हम रिवीजन के लिए मिक्सअप क्वेश्चन कर लेते हैं, लेकिन Topic करना भी उतना ही ज़रूरी है। इसलिए क्लास को शेयर और लाइक ज़रूर करें। जो नए साथी हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड यस, अभी के अभी जाके प्ले स्टोर पे Taruna Defence Academy का App Download करें और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, ताकि जो इम्पोर्टेंट कुछ नोट्स अगर हम आपको शेयर करना चाहें तो वो आप तक पहुंच सके। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
तो डियर स्टूडेंट्स, आप अपनी तैयारी को और अच्छा बनाने के लिए आप English medium students English medium में जनरल साइंस की ई बुक ले सकते हैं, जो कि सिर्फ उन्नीस रुपये में आपको Taruna Defence Academy के ऐप पे मिल जाएगी। जिन स्टूडेंट्स को ओरिजिनल पेपर चाहिए, हिंदी मीडियम में ओरिजिनल पेपर आपको अवेलेबल हो जाएंगे, जिसकी प्राइस रहेगी टेक्निकल टीम को टेन रुपीज़ की। ओनली टेन रुपये में आपको एप्लीकेशन पर ओरिजिनल पेपर मिल जाएंगे। इसके बाद में जो स्टूडेंट्स प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो प्रैक्टिस पेपर ले सकते हैं। इसमें सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन है, ट्रिक और बेसिक से भी, तो आपको बहुत आसानी के साथ क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी समझ में आ जाएगा। ट्वेंटी रुपये में आप eBook PDF इसकी ले सकते हैं ऐप के अंदर।
इसके बाद में फुल सिलेबस बुक है जिसमें ओरिजिनल पेपर भी है, GK, GS, मैथ्स, रीजनिंग भी है। मैथ्स और रीजनिंग में सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन भी दिए हैं, एक एक स्टेप दिया है आपको, बिना किसी टीचर की सहायता के अपने आप से इतनी आसानी से समझ में आ जाएगी, ऐसा सॉल्यूशन इसके अंदर बताया गया है। थर्टी रुपीज़ में आप Taruna Defence Academy के ऐप से इसको अपने मोबाइल में ले सकते हैं। इसके अलावा जो स्टूडेंट बुक घर मंगवाना चाहें वो Flipkart, Amazon के थ्रू या Taruna Defence Academy का App Download करके भी बुक घर मंगवा सकते हैं। Thank you so much. जय हिंद।